अधीश्वर और पूर्व Congress नेता Acharya Pramod Krishnam ने Congress पर बड़ा खुलासा किया। प्रमोद कृष्णम ने कहा कि ram mandir का फैसला आने के बाद Rahul Gandhi ने अपने करीबियों के साथ एक बैठक की थी। प्रमोद कृष्णम ने यह भी कहा कि बैठक के दौरान Rahul Gandhi ने कहा कि Congress सरकार बनने के बाद वो हाई पावर कमीशन बनाएंगे और ram mandir के फैसले को वैसे ही पलट देंगे जैसे राजीव गांधी ने शाह बानो केस में फैसले को पलट दिया। प्रमोद कृष्णम Congress में करीब तीन दशक तक जुड़े रहे। हाल ही में उन्होंने Congress छोड़ दी।
बत्तीस साल से भी ज्यादा समय मेरा बीता है। जब ram mandir का फैसला आया, ram mandir बनना शुरू हुआ, उसके बाद Rahul Gandhi जी ने अपने नजदीकी लोगों की एक बैठक में अमेरिका के रहने वाले अपने एक शुभचिंतक के कहने पर, इशारे पर, सलाह पर यह बात कही थी कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम सुपर पावर कमीशन बना करके ram mandir के फैसले को पलट देंगे। उन्होंने ये भी कहा था जिस तरह शाहबानो का फैसला राजीव गांधी जी ने पलटा था, तीन तलाक के मुद्दे को लेकर के शाहबानो का फैसला, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसको बदल दिया गया था। तो जब शाहबानो का फैसला बदला जा सकता है तो ram mandir का फैसला क्यों नहीं बदला जा सकता है। मैं Congress में बत्तीस साल से भी ज्यादा समय मेरा बीता है। जब ram mandir का फैसला आया, ram mandir बनना शुरू हुआ, उसके बाद Rahul Gandhi जी ने अपने नजदीकी लोगों की एक बैठक में अमेरिका के रहने वाले अपने एक शुभचिंतक के कहने पर, इशारे पर, सलाह पर यह बात कही थी कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम सुपर पावर कमीशन बना करके ram mandir के फैसले को पलट देंगे। उन्होंने ये भी कहा था जिस तरह शाहबानो का फैसला राजीव गांधी जी ने पलटा था, तीन तलाक के मुद्दे को लेकर के शाहबानो का फैसला, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसको बदल दिया गया था। तो जब शाहबानो का फैसला बदला जा सकता है तो ram mandir का फैसला क्यों नहीं बदला जा सकता है।
और इस बात के सामने आने के बाद संतों का गुस्सा भी सामने आया है। महंत राजू दास ने क्या कुछ कहा वो आपको सुनना चाहिए।
जब ram mandir के विरोध में 16 16 17 17 वकील खड़े कर सकते हैं, जब फैसला आने के बाद ये लोग काले कपड़े पहनकर धरने पे बैठ सकते हैं, उसके बाद ये सारे लोग राष्ट्रपति को जाकर ज्ञापन दे सकते हैं कि अभी ram mandir का कोई ट्रस्ट गठन न किया जाए और न किसी भी प्रकार से काम शुरू किया जाए, इससे फायदा bjp को मिलेगा। तो इससे प्रत्यक्ष उदाहरण यह है कि वाकई में Acharya Pramod Krishnam ने सही कहा कि Rahul Gandhi ने मीटिंग की होगी, इसलिए Rahul Gandhi ने मीटिंग की होगी क्योंकि Rahul Gandhi को सनातन से कोई प्यार नहीं।